तो आप सभी को राम राम, कैसे आप लोग? तो आप लोगों को तो पता ही है कि इंडिया के अंदर कितने ElectricScooter लगातार लॉन्च हो रहे हैं, डे बाय डे लॉन्च हो जा रहे हैं और लगातार लॉन्च हो जा रहे हैं, जैसे आप लोग मेरी वीडियो में देख भी रहे हो। तो अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि इंडिया का सबसे अफोर्डेबल ElectricScooter मौजूद है इंडिया के अंदर, जो कि एक बार चार्ज होने पर आपको 120 किलोमीटर तक की रेंज देगा। तो अगर आप लोग भी कोई सर्च कर रहे थे अफोर्डेबल ElectricScooter जिसकी रेंज भी अच्छी हो, प्राइस भी ठीक ठाक हो, उसमें SUBSIDY मिले, तो ये स्कूटर आपके लिए हो सकता है। तो इस वीडियो को एंड तक देखना, इस वीडियो में इसी के बारे में बात करूंगा कि कौन सा स्कूटर है। वैसे आप लोगों ने थंबनेल और टाइटल देख के समझ गए होगे, हाँ समझ गए होगे कि मैं बात कर रहा हूँ Komaki के XGT-X1 के बारे में। तो इस वीडियो में इसी के बारे में बात करूँगा, Komaki के स्कूटर के बारे में। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
तो जो हम बात कर रहे थे Komaki के ElectricScooter की, ये Komaki ने काफ़ी समय पहले लॉन्च कर दिया है। मतलब जो इसका पहले मॉडल अवेलेबल था वो लिथियम आयन बैटरी के साथ था, लेकिन अब इसको लेड एसिड बैटरी के साथ निकाला है। तो Komaki कंपनी ने अपने XGT-X1 की पच्चीस हज़ार यूनिट को साढ़े हज़ार रुपये में बेचने के बाद अब नया मॉडल निकाल दिया, जैसे कि मैंने आपको बताया लेड एसिड बैटरी के साथ, जो कि काफ़ी किफ़ायती वजन है। Komaki electric division के जो डायरेक्टर हैं गुंजन मेहता, उन्होंने कहा है कि इस मॉडल की मैन्युफैक्चरिंग में सालों साल की आर एन डी लगी है और हम इसे बाजार में लॉन्च करके काफ़ी खुश हैं। हमेशा की तरह हमने व्हीकल को काफ़ी काफ़ी अच्छे फीचर के साथ साथ काफ़ी अच्छा डिज़ाइन भी दिया है। तो जो नया Komaki XGT-X1 है, इसके अंदर आपको एक नई लिथियम टाइटेनेट बैटरी मिलती है, जो कि इको मोड के अंदर आपको 100 से 120 किलोमीटर तक की रेंज देती है। ये आपके चलाने के डिपेंड है कि 120 देगी या 100 देगी। इसके अंदर आपको टेलीस्कोपिक शॉकर, एक एंटी थेफ्ट लॉक सिस्टम, एक रिमोट लॉक और इसके साथ कई सारी फैसिलिटी मिल जाती है। ये एक सिंक्रोनाइज ब्रेकिंग सिस्टम और size up B I S wheel से लैस है। Komaki XGT-X1 को इसकी लिथियम आयन बैटरी के लिए 3 साल की वारंटी दे रही कंपनी और लेड एसिड वाली बैटरी के ऊपर आपको 1 साल की वारंटी दे रही है। हालांकि हाल ही के अंदर एक ElectricScooter में आग लगने की खबर सामने आई है। जैसे कि आप लोगों ने मेरी प्रीवियस वीडियो देखी होगी, आप लोगों को पता होगा कि कौन से ElectricScooter के अंदर आग लगी है। और अगर मैं बात करूं कीमत की, तो Komaki XGT-X1 lithium ion battery वाले वेरिएंट की जो कीमत है वो साठ हज़ार रुपये है और लेड एसिड वाले बैटरी की जो कीमत है वो पैंतालीस हज़ार रुपये है, जो कि एक्सशोरूम प्राइस है। और इसकी बैटरी को फुल चार्ज होने में 6 से 8 घंटे समय लगता है। और इसके फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं और रियर साइड में ड्रम ब्रेक मिल जाते हैं। और Komaki XGT-X1 के अंदर आपको digital speedometer, digital trip meter, digital odometer और भी कई सारे फीचर मिल जाते हैं इनके साथ आपको।
तो Komaki कंपनी क्लेम करती है कि इसका जो XGT-X1 है सबसे अफोर्डेबल ElectricScooter है इंडिया के अंदर अभी, क्योंकि इसकी प्राइस भी काफ़ी अच्छी है, मतलब काफ़ी अफोर्डेबल है, और इसकी रेंज भी 120 किलोमीटर तक की है। मतलब एक बार चार्ज कर लोगे तो आसपास के लिए काफ़ी अच्छी है डेली बेसिस के लिए। अगर आप लोग कोई कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हो या कॉलेज पर्पज़ के लिए चाहिए तो ये भी काफ़ी आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है, मतलब आप इसे कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि SUBSIDY मिलेगी तो भैया और सस्ता पड़ेगा ये। तो बाकी अगर आप लोगों को बाइक्स कार से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए, पर्टिकुलर वीडियो चाहिए, तो आप लोग मेरे को इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, आपके स्क्रीन पे आ ही रहा होगा। और अगर चाहो तो फॉलो भी कर सकते हो। बाकी इस वीडियो से इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी, मटेरियल लगी तो आपको पता है क्या करना है, लाइक शेयर सब्सक्राइब। तो मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।